जीत निश्चित हो तो कायर भी लड़ सकते हैं बादूर तो वे कहलाते हैं जो हार निश्चित होने के बाद भी मैदान नहीं छोड़ते नमस्कार मैं आज आपका विक्राइक इसाम पर स्वाध करता हूं तो चलिए आज क्लास शुरू करते हैं UPSC पिछली क्लास में हमने क्लास हो चुकी है आज 26 में क्लास है और इसके बाद जो है स्लेबस पॉलिटी का हमारा फिनिश हो जाएगा आप कोई भी एक्जाम देखिए उसमें जो है तीन से पांच कोशन पॉलिटी से पुछे जाते हैं कितने तीन से पांच और उमिद करता हूं मुझे पूरा विश् सर्विस कमिशन क्या यूनियन पब्लिक सर्विस कमिशन अगर इसकी फॉर्मिशन की बात करें तो देखिए यह जो है एक अक्तूबर 1926 को जो है इसकी फॉर्मिशन होई थी और शुरुवात में जो है 1926 में इसका नाम रखा गया था पब्लिक सर्विस कमिशन क्या Public Service Commission और उसके बाद कुछ time के बाद जो है इसे change करके Federal Public Service Commission क्या Federal Public Service Commission इसका नाम रख दिया था और उसके बाद जो है हमारे independence के बाद इसका नाम फिर से change करके जो है UPS से रखा गया यानि इसका तीन बार नेम चेंज हुआ है सबसे पहले जो है एक अक्तोबर 1926 को जो है इसका Public Service Commission नाम रखा गया था उसके कुछ time के बाद इसे change करके Federal Public Service Commission करा था ठीक है दूसरा नाम वो था और independence के बाद इसका नाम फिर से change करके Union Public Service Commission रखा गया आगे बात करते हैं अगर इसके आर्टिकल की तो देखी ये आर्टिकल 315 से लेकर 323 के बीच में जो है अलग-अलग Service के लिए ये define किये गए हैं जैसे कि अगर इसका चेयर्मेन किसका UPSC का चेयर्मेन अगर अपोइंट करना है तो यह कौन अपोइंट करेगा President और यह किस आर्टिकल के अंडर आएगा यह आएगा 316 316 ठीक है यह जो इसका चेयर्मेन अपोइंट करते है प्रेजिडेंट वो किस आर्टिकल के अंडर आता है वो 316 के अंडर आता है तो इसी वजह से जो है अलग-अलग members कि वह फिसमें total कितने members होते हैं इसमें जो है 9 से 11 member हो सकते हैं UPSC में कितने 9 से 11 और यह including chairman के chairman भी इसमें include है अगले point के बात करते हैं जो इसका member होते हैं और chairman साथ में member plus chairman उनको appoint कौन करता है important question है president जो UPSC के chairman और members होते हैं उनको कौन appoint करता है president और अगर बात करें अभी हाल-फिलाल में जो UPSC के chairman है वो कौन है वहें अर्विन सकसेना कौन अर्विन सकसेना जो है हाल-फिलाल में जो UPSC के chairman ने वे है अगले point की बात करते है कि president ही इन्हें appoint करेगा और president ही इन्हें remove करेगा या president ही इन्हें remove करता है और remove कब करेगा जब जो है recommend करेगी supreme code, जब supreme code की recommendation आने के बाद ही president जो है UPSC के chairman या, firm member होते हैं उनको remove कर सकता है उससे पहले जब तक recommendation नहीं आती तब तक जो है president के पास इतनी power होती है कि उनको वो suspend कर सकता है ठीक है अगले point के बात करते हैं अगर इनके functions की बात करें तो UPC क्या function है देखिए सबको पता है UPC क्या है एक recruiting agency है क्या recruiting agency है जो क्या खरवाती है एक्जाम को कंडुक्ट करवाती है अलग-अलग services के लिए जैसे कि ocs हो गया IPS हो गया ठीक है यह अलग-अलग तरह की services जितनी हं होती है हमारी total जो UPSC में होगो 24 service है जो UPSC में हो टोटल कितने सर्विसेज हैं वे 24 सर्विसेज हैं इनके लिए जो है UPSC एक्जाम कंडक्ट करवाती हैं यह एक तरह से हम फंक्शन बोल सकते हैं सारे ठीक है अगला पॉइंट देखते हैं एडवाइज दा प्रेजिडेंट सर्फ प्रेजिडेंट को सर्विसेज होती हैं उनकी अपॉइंटमेंट के लिए सेकंड उनके प्रमोशन के लिए और थर्ड जो है ट्रांसफर कहां से वन सर्विस से दूसरी सर्विस में जाने के लिए ट्रांसफर की जो है रिकमेंडेशन दे सकती है एडवाइज दे सकती है पर प्रेजिडेंट को जो है binding नहीं कर सकती UPSC लास्ट पॉइंट देखते हैं maintain the continuity of administration सबको पता है जितने भी SDM वगरा, DC वगरा होते हैं सारे administration में होते हैं तो इनको जो है ये maintain करती है UPSC, तो ये कुछ एक important point थे UPSC में जैसे कि कफो मुआ था और किस-किस article के अंडर आते हैं, chairman कौन है और कितने members हो सकते हैं और कुछ एक इसके जो function होते हैं, total service कितनी हो सकते हैं, कुछ एक important question थे जो exams में आ सकते हैं UPSC के बारे में ठीक है, इससे बाहर paper में question नहीं आएगा, तो चलिए फिर आज इक लास में इतना ही करते हैं, अगली क्लास में हम फिर में लेंगे एक नए सब्सक्राइब के साथ तो अगर आपको मेंटी क्लास अच्छी लगे, तो शी शेयर करें और में चल्न को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद